दुनिया में अजीबोगरीब चीज़ें हैं, या ये कहें कि ऐसे रहस्य हैं जिन्हें कोई नहीं सुलझा पाया। आज भी दुनिया में कई ऐसी जगह हैं जिनकी असलियत का पता वैज्ञानिक नहीं लगा पाए हैं। कुछ ऐसे ही आश्चर्य कर देने वाली जगह हैं जहां क्या है और इनका रहस्य क्या है ये कोई नहीं जानता। आज एक ऐसे ही रहस्यमय जगह के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। आज हम आपको एक ऐसे रहस्यमय कुंड के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके पास ताली बजाने से उसका पानी अपने आप ऊपर आने लगता है। ये कोई मजाक की बात नहीं है, ये वाकया वाकई में घटित होता है झारखंड के बोकारो ज़िले में स्थित एक कुंड में, जो एक धार्मिक आस्था का केंद्र भी है। इसे दलाही कुंड के नाम से भी जाना जाता है। ये कंक्रीट की दीवारों से घिरा हुआ है। इस कुंड के बारे में कहा जाता है कि अगर कोई कुंड के सामने ताली बजाता है तो इसका पानी अपने आप ऊपर उठने लगता है। देखने में यह नज़ारा बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे किसी बर्तन में पानी उबल रहा है। इस रहस्य का पता आज तक वैज्ञानिक भी नहीं लगा पाए हैं। इस कुंड से जुड़ा एक और रहस्य है जिसे सुनकर आप लोग और आश्चर्य में आ जाएंगे। इस कुंड में गर्मियों में ठंडा पानी और सर्दियों में गर्म पानी आता है। लोगों का ये भी मानना है कि कुंड के पानी में नहाने से चर्म रोग दूर हो जाते हैं। लोगों का ये तथ्य सुनकर वैज्ञानिक कहते हैं कि अगर इससे चर्म रोग ठीक हो जाते हैं तो इस पानी में गंधक और हीलियम मिला हो सकता है। इस कुंड के पास ताली बजाने से किसी बर्तन में उबलते पानी की तरह कुंड का पानी ऊपर आना अपने आप में एक आश्चर्यचकित घटना है। मकर संक्रांति का यहाँ मेला भी लगता है जिसमें बड़ी संख्या में लोग पहुँचते हैं और इस कुंड में आस्था की डुबकी लगाते हैं। लेकिन इस तरह से ताली बजाने की वजह से कुंड के पानी का ऊपर आ जाना आज भी अपने आप में एक रहस्य बना हुआ है। इसके पीछे क्या वजह है, इसका पता किसी को भी नहीं पता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.